अपने बिजनेस कारोबार धंदे के विग्यापनों के लिए हिंदुसानी रिपोर्टर की इस एमेल आईडी पे संपर्क करें दावुद का बड़े मनाने पर हुआ बवाल पत्रकार को मिली जान से मारने की धमकी मैं रफिक कामदार हिंदुसानी रिपोर्टर में आपका स्वागत है अंतर राश्रिय आंतकवादी घोशित हुए और मुंबई में 1993 में हुए बम धमाकों के मुख्य आरूपी दावुद इबराहीम कासकर 27 दिसंबर को डोंगरी में रहने वाले शेरा चिकना नामी व्यक्ती ने दावुद इबराहीम कासकर का अपने घर में जन दिन मनाया और इस जन दिन मनाने का केक वगेरे का जिस पर दावुद का नाम लिखा है उसने एक वीडियो फेस्बूक पर अप्लोड किया वहीं दैनिक वृत्तमित्र के पत्रकार और यूटूब चैनल चलाने वाले पत्रकार मौसिन शेक ने इसकी ख़बर बनाई ख़बर बनाने के बाद शेराच चिकना ने फोन कर मौसिन शेक को धंकाया मौसिन शेक ने इस सम्ध में गोरेगाव पुलीस टेशन में शिकायत दर्ज कराई है और पुलीस ने एंसी के तोर पर उनकी शिकायत ली है वहीं डोंगरी पुलिस टेशन के सीनियर पी आई का कहना है कि वो मामले की जांच कर रहे अभी तक हमारे पास कोई मामला दर्ज नहीं हुआ है तो दाउद का जन्दिन किस तरीके से बवाल पैदा कर रहा है ये भी सामने आया और अब पुलिस जो है जांच में जुट गई है मोजिन शेक को मिली धम किया फिलाल अगवार की सुर्खिया बनी हुई है डोंगरी में मनाया गया शेरा चिकना द्वारा दाउद का जन्दिन और उसकी खबर बनाने वाले पत्रकार को मिली शेरा द्वारा जान से मारनी की धमकी इसकी पूरी जान करी देने वाली थी आज की हमारी खबर, जल्दी हाजिर होगे हम अपनी अगली खबर के साद झाल झाल